तो बच्चों इस वीडियो में डिसकस करेंगे क्लाश 12 सबजेक्ट फिजिकल एजुकेशन सेट नमबर 4 कॉस्टन पेपर कोड 75 के सॉल्यूशन को जो की आज हुआ था सीबियस्टी क्लाश 12 का ठीक है तो देख लो सॉल्यूशन कि आपने कितना राइट किया था कितना रोंग ठीक है कॉस्टन नमबर 1 निम्न लिखित में से कौन सा प्राणायाम मोट आपे को कम करने के लिए सहायक है तो सूर्य भेदन प्राणायाम ठीक है सी ओप्सन राइट है अगला अंतर राष्ट ये पैरलंपिक समिती का गठन डेस में किया गया था तो सी ओप्सन राइट है 1989 ठीक है आगे निम्न में से कौन सा प्राण आस ही सुनता का कारण नहीं है तो सी ओप्सन राइट है ठीक है कॉस्टन नमबर 4 असेरसन रीजन वाला था इसमें ए ओप्सन लगाना था दोनों राइट है और कारण अब कथन की सही व्याख्या है ठीक है इंग्लिज मेडिय में भी सेम फर्स्ट में सी सेकेंड में सी थर्ड में सी फोर्थ में ए ठीक है आगे कॉस्टन फिफ्ट देखते चलो आंसर अब डारिक्ट सी ओप्सन राइट है कॉस्टन सिक्स ए ए लगाना था ठीक है अभी कथन कारण दोनों सही है कारण अभी कथन की सही व्याख्या है कॉस्टन सेवेन सी कॉस्टन फिफ्टन में डी है ठीक है क्लियर है आगे फाइफ में सी सिक्स में ए सेवेन में सी एट में डी ठीक है आगे कॉस्टन नूमर नाइन इसमें था भी टेन इसमें सी इलेवन इसमें सी टुवेल इसमें सी तीन से चार वर्स थर्टीन डी सलभासन दृष्टी बाधित छात्रों के लिए इसमें भी था सलभासन अगला कॉस्टन नूमर फॉर्टीन इसमें डी ठीक है इंग्लिस मीडियो में भी सेम नाइन में भी टैन में सी इलेवन में सी टुवेल में सी थर्टीन में डी और भी इसमें ठीक है फॉर्टीन में डी आगे कॉस्टन नूमर फिफ्टीन इसमें सी था कॉस्टन नूमर शिक्टीन इसमें डी है ठीक है सेवन्टीन इसमें ए ठीक है ध्यान रखना ए है एटीन सी है दृष्टी बाधित चात्रों के लिए भी है इसमें ठीक है इंग्लिस मीडियो में सेम फिफ्टीन में सी सिक्स्टीन में डी सेवन्टीन में ए एटीन में सी और इसमें बी टोटल एमसी की कॉस्टन कम्प्लेट कर दिया ठीक है मिलते हैं अगली वीडियो में थाइंक्यू फॉर वाचिंग झाल झाल